अध्याय जारे विराट रूप अर्जुन ने कहा आपने जिन अत्यंत गुलिये अध्यात्मिक विशयों का मुझे उपदेश जिया है उसे सुनकर अब मेरा महुद्दूर हो गया है हे कमलनेन मैंने आपसे प्रत्य जीव की उत्पत्ती तथा लएके विशय में विस्तार से सुना है और आपकी अक्षे महिमा का अनुभव किया है हे पुरुशोत्तम हे परमेश्वर यद्यपी आपको मैं अपने समक्षाथ के द्वारा वर्णित आपके वास्तविक रूप में देख रहा हूँ किन्तु मैं देखने का इच्छुप हूँ कि आप इस रश्चित जगत में किस प्रकार सविष्ट हुए है मैं आपके उसी रूप का दर्शन करना चाहता हूँ हे प्रभू, हे योगेश्वर यदि आप सोचते हैं कि मैं आपके विष्ट रूप को देखने में समर्थ हो सकता हूँ तो कृपा करके मुझे अपना सीम विष्ट रूप दिखलाई भगवान ने कहा हे अर्जुन, हे पास अब तुम मेरे अश्वर रेको सैक्णों हजारों प्रकार के दैवी तथा विविद रंगो वाले रूपों को देखो हे भारत, लोग तुमादित्यों, वसूं, रुद्रों, अश्वनी कुमारों तथा आम्ये देवताओं के विभिन रूपों को यहां देखो तुम ऐसे अनेक आश्चर में रूपों को देखो जिने पहले किसी ने न तो कभी देखा है, ना सुना है हे अर्जुन, तुम जो भी देखना चाहो उसे तप्षण मेरे इस शरीर में देखो तुम इस समय तथा भविश्य में भी जो भी देखना चाहते हो उसको यह विश्वरूप दिखाने वाला है यहां एकी स्थान पर चर अचर सब कुछ है किन्तु तुम मुझे अपनी नाखों से नहीं देख सकते अतह मैं तुम्हें दिव्य आँखे दे रहा हूँ अब मेरे योग ऐश्वर्य को देखो संजे ने कहा हे राजा, इस प्रकार कहकर महायोगेशर भगवान ने अर्जुन को अपना विश्वरूप दिखलाया अर्जुन ने उस विश्वरूप में असंख्य मुख असंख्य नेत्र तथा असंख्य आश्चर में द्रश्च देखे यह रूप अनेक बैवी आभूशणों से अलंकृत था और अनेक बैवी हत्यार उठाए हुए था यह बैवी मालाएं तथा वस्वर धारण किये था और उस पर अनेक दिख्य सुगंधियां लगी थी सब कुछ आश्चर में तेजमय, असीम तथा सर्वत्र व्याप्त था यदि आकाश में हजारों सूर्य एक साथ उदे हों तो उनका प्रकाश शायद परमपुरुष के इस विश्वरूप के तेश की समता कर सके उस समय अर्जुन भगवान के विश्वरूप में एक ही स्थान परिस्थ हजारों भागों में विभक्त ब्रह्मान के अनंत अंशों को देख सका तब मुहप्रस सिव माश्टर एच्चकित रोमान चित्व अर्जुन ने प्रणाम करने के लिए मस्तक जुकाया और वहाच चोड़कर भगवान से तार्षना करने लगा अर्जुन ने कहा हे भगवान कृष्म मैं आपके शरीर में सारे देवताओं तथा आन्य विविद जीवों को एककत्र देख रहा है मैं कमल परासीन प्रह्मा शिजित तथा समत्थ रिश्यों एवं दिव्वे सरपों को देख रहा है हे विश्विश्व, हे विश्व रूप, मैं आपके शरीर में अनेकानेक हाथ, पेट, मुह तथा आँखे देख रहा हूँ, जो सरवक्र पहले हैं और जिनका अंत नहीं हैं, आप में न अंत दीखता है, न मध्य और न आदी, आपके रूप को उसके चका चौन तेश के कारण देख पाना कठिन हैं, क्योंकि वह प्रजुलिक अद्नी की भाती, अत्वातूरे की अपार प्रकाश की भाती, चारो और पैज रहा है, तो भी मैं इस पेजों में रूप को सरवक्र देख रहा हूँ, जो अनेक मुकुटों, गदाओं, तथा चक्रों से विश्व हैं, आप परम आध्य गेवस्तू हैं, आप इस द्रम्मान के परमाधार हैं, आप अव्यत तथा पुरान पुरुष हैं, आप सनातन धर्म के पालत भगवान हैं, यही मेरा मध्य है, आप आजी मध्य तथा अंत्य से रहित हैं, आपका यश्च अनंत है, आपकी असंग के भुजाएं हैं, और सूरे तथा चंडरमा आपकी आखे हैं, मैं आपके मुख से प्रजलित अजनी निकलते हैं, और आपके तेश से इस सम्कून गम्मान को जलते हुए देख रहा हूं, यह जिद भी आप एक हैं, किन्तु आप आप आगाश तथा सारे लोकों तेवम उनके बीच के समस अवकाश में व्याप्त हैं, हे महापुरुष आपके इस पत्वत तथा भ्यानक रूप को देखकर सारे लोक भैधीत हैं, देवों का तारा समुह आपकी शर्ण ले रहा है, और आप में प्रवेश कर रहा है, उन में से कुछ अत्यंत भैधीत होकर हाज जोड़े आपकी प् शिल्द के विविद्रूप, आजित्यगंग, वसू, साध्य, विश्वदेव, दोनों अश्रनी कुमार, मरूदगंग, पित्रगंग, गंधर, यक्ष, असुर, तथा सिद्यदेव, सभी आपको आश्चर पूर्वक देख रहे हैं, हे महाबाहू, आपके इस अनेक मुख, नेत, बाहू, जंगा, पाउ, पे, तथा भयानक दांतो वाली विराटू को देखकर, देशागंग सहित सभी लोग अत्यंत विचलित हैं, और उन्हीं की तरह मैं भी हूँ, हे सरव्यापी विष्ण, नाना जोतिर में रंगों से युक्र, आपको आकाश का इस परश करते, मुख के लाए, तथा बड़ी बड़ी चमक्ती आँचे निकाले देखकर, भय से मेरा मन विचलित है, मैं ने तो धैरे धारन कर पा रहा हूँ, ने मांतिक संतुलें ही पा रह हैं, हे दिवेश, हे जगन्यवास, आप मुझ पर पसंद हो, मैं इस प्रकार से आपके प्रलयाग्मी सरूप मुखों को, तथा विकराल दांतों को देखकर, अपना संतुलन नहीं रख पा रहा, मैं सब और से महों ग्रस्त हो रहा हूँ, तृत्राश्ट के सारे पुत्र, अ प्रवेश्ट कर रहे हैं, उन में से कुछ के चिरों को तो, मैं आपके दांतों के भी सूनिठ हुआ देख रहा हूँ, जिस प्रकार नगियों की अनेक तरंगें समुद्र में प्रवेश्ट करती हैं, उसी प्रकार ये समस्त महान योध्धा भी आपके प्रज्वलित मुखो प्रवेश्ट कर रहे हैं, मैं समस्त लोगों को पूर्ण वेश्ट से आपके मुख में उसी प्रकार प्रविष्ट होते देख रहा हूँ, जिस प्रकार पतिंगे अपने विनाष के लिए प्रज्वलित अगनी में कूद पड़ते हैं, हे विश्व, मैं देखता हूँ, कि आ अगनों सहित, प्रकट हो रहे हैं ने देवेश, कृपा करके मुझे बतलाईये, कि इतने उग्रूप में आप कौन है, मैं आप को नमस्कार करता हैं, कृपा करके मुझे पर प्रसंद हों, आप आदी भगवान हैं, मैं आप को जानना चाहता हूं, क्योंकि मैं नहीं जान पा रहा हूँ कि आपका प्रयोजन क्या है भगवान ने कहा समस्त जगतों को विनष्ट करने वाला काल मैं हूँ और मैं यहां समस्त लोगों का विनाश करने के लिए आया हूँ तुम्हारे सिवा दोनों पक्षों के सारे युद्धा मारे जाएंगे, अथे उठो, लड़ने के लिए तैयार हो, और यशर्जित करो, अपने शत्रों को जीत कर संपन्न राज्य का भोग करो, ये सब मेरे द्वारा पहले ही मारे जा चुके हैं, और हे सब्यसाची, तुम तो युद्ध में केवल निमित मात्र हो सकते हो, द्रौन, भीश, जैद्रत, कर्ण, ततान्य महान युद्धा, पहले ही मेरे द्वारा मारे जा चुके हैं, अतहे तुम उनका बद करो, और तनिक भी विचलित नहो, तुम केवल युद्ध करो, युद्ध में तुम अपने शत् करोगे, संजय ने शत्राष्ट से कहा, हे राजा, भगवान के मुक से इन वचनों को सुनकर, कांपते हुए अर्जुन ने हाथ चोड़कर, उन्हें बारंबार नमसकाश किया, फिर उसने भैवीत होकर, अवरुद्ध स्वर में, कृष्म से इस प्रकार कहा, अर्जुन ने कहा, हे रिशिकेश, आपके नाम के श्रवन से संसार हर्शित होता है, और सभी लोग आपके प्रती अनुरक्ष होते हैं, यद्यपि सिद्धु पुरुष आपको नमसकार करते हैं, किंतु असुर्गन भैवीत हैं, और इधर उधर भाज रहे हैं, यह ठीकी ह हुआ है, हे महात्मा, आप ब्रह्मा से भी बढ़कर हैं, आप आदी स्रश्चा हैं, तो फिर वे आपको साधा नमसकार क्यों न करें, हे अनंग, हे देवेश, हे जगन्मिवाद, आप परम सोत, अक्षर, कारणों के कारण, तथा इस भावतिक जगत से परे हैं, आप आदी सुट् Maui यॅभेश, सनातम कुरुष, सथा इस द्रश्च जगत के परमाश्रए हैं, आप सब कुछ जानने वाले हैं, और आप ही वह सब कुछ हैं, जो जानने हैं, आप भावतिक गुणों से परे परमाश्रए हैं, ए अनंतरूः, यह संपून द्रश्च जगत, आप से व सम्भोद्न उसे कुकारा है। क्योंकि मैं आपकी महिमा को नहीं जानता था मैंने मुर्टावश या प्रेमवश जो कुछ भी किया है क्रपया उसके लिए मुझे शमा कर दे यही नहीं मैंने कई बार आराम करते समय एक साथ लेते हुए या साथ साथ खाते या बैठे हुए कभी या केले तो कभी अनेक मित्रों के समक्ष आपका नादर किया है हे अचुत मेरे इन समस्थ अपराधों को शमा करें आप इस चर्पता अचर संपूर्ण दृष्टे जगत के जनक हैं आप परम पूज्य महान अध्यात्मी गुरु हैं ना तो कोई आपके तुल्य है नहीं कोई आपके समान हो सकता है हे अतुल शक्ति वाले प्रभू भला तीनों लोकों में आपसे बढ़कर कोई कैसे हो सकता है आप प्रत्येजी द्वारा पूजनिय भगवान हैं हते मैं गिरकर साज़त प्रणाम करता हूं और आपकी क्रिपा की याचना करता है जिस प्रकार किता अपने पुत्र की ठिठाई सहन करता है या मित्र अपने मित्र की घष्टता सह लेता है या प्रिय अपनी प्रिया का अपराद सहन कर लेता है उसी प्रकार आप क्रिपा करके मेरी पुटियों को सहन कर ले पहले कभी न देखे गए आपके इस विराट रूप का दर्शन करके मैं पुलकित हो रहा है किन्तु साथ ही मेरा मन भैबीत हो रहा है अताय आप मुझ पर कृपा करें और हे देवेश हे जगन्निवास अपना पुरुशोत्तम भगवत सरूप पुन्ह दिखाए हे विराट रूप, हे सहत्र भुज भगवान, मैं आपके मुकुटधारी चतुर भुज रूप का दर्शन करना चाहता हूँ जिसमें आप अपने चारो हाथों में शंक, चक्र, गदा तथा पद्म धारन किये हुए हों मैं उसी रूप को देखने की इच्छा करता हूँ का दर्शन कराया है, इसके पूर्वन्य किसी ने इस असीम तथा तेजु में आदी रूप को कभी नहीं देखा था एक रुश रिष्ट, तुमसे पूर्व मेरे इस विश्व रूप को किसी ने नहीं देखा क्योंकि मैं न तो वेदा ध्यन के द्वारा, न यग्य, दान, पुन्य, या कठिन तपस्य के द्वारा, इस रूप में, इस संसार में देखा जा सकता हूँ तुम मेरे इस भयानत रूप को देखकर अत्यंत विचलित, एवं मोहित हो गए हो अब इसे समाप्त करता हूँ, है मेरे भक्त, तुम समस्त चिंताओं से पुने मुक्त हो जाओ, तुम शांत चिच्च से अब अपना इच्च रूप देख सकते हो संजय निधित राष्ट से कहा, अरजुन से इस प्रकार कहने के बाद भगवान कृष्ण ने अपना स्विच चतर भूज रूप प्रकट किया और अंत में दो भुजाओं वाला अपना रूप प्रदर्शित करके भैधीत अरजुन को धैवे बंधाया जब अरजुन ने कृष्ण को उनके आदी रूप में देखा तो कहा हे जनारदन आपके इस अतीय सुंदर मानी रूप को देखकर मैं अब इस्थिर्च को हूँ और मैंने अपनी प्राकर तवस्था प्राप्त कर ली है श्री भगवान ने कहा हे अरजुन तुम मेरे जिस रूप को इस समय देख रहे हो उसे देखपाना अत्यंत दुष्टर है यहां तक कि देवता भी इस अत्यंत प्रिय रूप को देखने की ताक में रहते हैं तुम अपने दिव्वे नेत्रों से जिस रूप का दर्शन कर रहे हो उसे न तो वेदा ध्यन से न कठिन तपस्या से न दान से न पुझा से ही जाना जा सकता है कोई इस ताधनों के द्वारा मुझे मेरे रूप में नहीं देख सकता हे अरजुन केवल अनन्य भक्ति द्वारा मुझे उस रूप में समझा जा सकता है जिस रूप में मैं तुम्हारे समक्ष खड़ा हम और इसी प्रकार मेरा साक्षा दर्शन भी किया जा सकता है केवल इसी विभी से तुम मेरे ज्यान के रहस्य को पा सकते हो हे अरजुन जो व्यक्ति सकाम कर्मों तथा मनोधर्म की कलमत से मुक्त होकर मेरी शुद्ध भक्ति में पत्पर रहता है जो मेरे लिए ही कर्म करता है जो मुझे ही जीवन लक्ष समस्ता है और जो प्रतेव जीव से मैंत्री भाव रखता है वह निश्य ही मुझे राप्त करता है